Hello friend, welcome to my channel civil concept and plans. तो फ्रेंड आज का हमारा टॉपिक है estimation of one room. Okay friend, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं estimation of one room, जो कि हम लोग बात करेंगे long wall and short wall method के द्वारा। ओके फ्रेंड, तो जैसे ही देख सकते हैं ये हमारा क्या एक छोटा सा प्लान है जो कि five metre by four metre का है। ओके फ्रेंड, और हमेशा याद रखिएगा कि जो हमारा जो फाइव होता है वो हमारा होता है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन। ओके फ्रेंड, ये हो गया हमारा फाइव मीटर, और जो फोर मीटर होता है ये हमारा होता है वर्टिकल डायरेक्शन। ओके फ्रेंड, तो ये हो गया हमारा फोर मीटर। तो फ्रेंड्स, और हमारा जो यहाँ पर वॉल कंसीडर किया गया है उसकी जो थिकनेस की बात करें वो है हमारा थर्टी सेंटीमीटर। ठीक है फ्रेंड्स, ना हम लोग बात करते हैं इसका क्रॉस सेक्शन की बात करें तो हमारा यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ हमारा सबसे नीचे जो हम लोग प्रोवाइड करते हैं एक्सकवेशन, वो हमारा क्या होता है फ्रेंड, पी सी सी बोली या फिर सीमेंट कंक्रीट। Then हमारा फ्रेंड्स आता है first footing, second footing and यहाँ पर आता है फ्रेंड हमारा जी एल ग्राउंड लेवल। और फ्रेंड इसके ऊपर की बात करते हैं ये हमारा प्लिंथ बीम, और then हमारा इसके ऊपर ग्राउंड लेवल के ऊपर जो फ्रेंड्स हमारा जो स्ट्रक्चर आता है वो होता है सुपर स्ट्रक्चर, और ग्राउंड लेवल के जो नीचे होता है जितना फ्रेंड्स वो हमारा आता है सब स्ट्रक्चर। तो फ्रेंड्स ना हम लोग बात करते हैं कि हमारा जो भी हमारा जो प्लान है उसमें कितना अगर estimation की बात करें कितना क्वांटिटी लगने वाली है हमारा, अगर एक्सकवेशन में बात करें, अगर फुटिंग की बात करें जो भी हमारे प्लिंथ में है, या फिर हमारा जो सुपर स्ट्रक्चर थ्री मीटर का जो हमारा ब्रिक मशीनरी है उसमें कितना उसकी कितनी क्वांटिटी लगेगी, तो हम लोग वन बाय वन बात करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड यहाँ देख सकते हैं सबसे पहला हम लोग एक्सकवेशन। तो फ्रेंड्स हमें जो पता है कि एक्सकवेशन में हमारा क्या हो जाएगा, एक्सकवेशन की जो भी हम लोग विड्थ रखते हैं उतनी रखते हैं जितनी कि हमारे पी सी सी होती है। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि पी सी सी विड्थ पर ये हमारा क्या होता है एक्सकवेशन को किया जाता है। जैसे देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारा एक्सकवेशन का पीठ है। तो फ्रेंड्स ये भी ये जो हमारी होती है ये हमारी होती है पी सी सी। Then हम लोग आगे की ओर हम लोग ये फुटिंग की ओर बात करते हैं। ओके फ्रेंड, तो हमारी जो पी सी सी विड्थ होती है इसको यहाँ पर कंसीडर किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ना हम लोग बात करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले बात की जाती है कि long wall and short wall method में क्या होता है फ्रेंड्स, कि लॉन्ग वॉल को हम लोग कंसीडर किया जाता है आउटर टू आउटर डिस्टेंस। ठीक है friends, outer to outer distance, और जो हमारी शॉर्ट वॉल होती है उसको उसकी जो लेंथ की बात करें तो उसके लिए हम लोग लिया जाता है इनर टू इनर डिस्टेंस। तो फ्रेंड्स आप प्लान में देख सकते हैं कि अगर एक्सकवेशन की बात करें लॉन्ग वॉल के केस में तो उसकी जो लेंथ कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कि प्लान में अगर फाइव मीटर का ये हमारा इनर टू इनर डायमेंशन है, तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें क्या जाना पड़ेगा इसके सेंटर टू सेंटर, मतलब कि हमारा जो ब्रिक मेसनरी यहाँ पे जो वॉल है वो थर्टी सेंटीमीटर का है, तो इधर अगर हाफ जाएंगे तो इधर हो जाएगा फ्रेंड्स कितना फिफ्टीन सेंटीमीटर, अगर इधर लेफ्ट की ओर जाएंगे तो हमारा कितना हो जाएगा फ्रेंड्स फिफ्टी सेंटीमीटर। तो अगर इनर टू इनर डायमेंशन की बात करें फ्रेंड्स इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन तो होता है हमारा फाइव पॉइंट थ्री मीटर। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन हमारा क्या बात की ये हमारा लॉन्ग, ठीक है लॉन्ग वॉल, तो उस केस में हमें क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, ये हमारा तो आगे five point three five point three metre in horizontal direction. अब फ्रेंड्स हमें यहाँ पर बात की कि हमारा जो लॉन्ग वॉल होता है लॉन्ग वॉल होता है वो होता है friend outer to outer distance, outer to Outer distance. Okay friends, तो फ्रेंड यहाँ पे अगर देख सकते हैं कि जो भी अगर घर अगर जो भी कंस्ट्रक्शन होता है तो फ्रेंड देख सकते हैं अगर ये हमारा घर है, ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारा जो भी अगर इसका जो भी अगर आप फुटिंग बनाइएगा तो भी अगर ऑब्वियस बात है जब आपको जो भी आपका प्लान होता है, सपोज ये आपका प्लान है, ओके फ्रेंड, तो जो भी आपका जो अगर ग्राउंड लेवल पर जो भी हम एक्सकवेशन करिएगा तो दूसरे का तो घर के जो भी प्लॉट होता है उसमें तो किया नहीं जाएगा, जो भी किया जाएगा अपने ही मतलब कि जो भी प्लॉट एरिया होता है उसमें ही डन किया जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ तक तो देखिए यहाँ इस जो सेंटर था वहाँ तो सेंटर तो तुम लोग पहुँच चुके हैं friends five point three metre, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर हमें आउटर जाना पड़ेगा। तो आउटर जाने के लिए फ्रेंड यहाँ पर जो भी पी सी सी है तो पी सी सी का भी हम लोग हाफ को कंसीडर करना पड़ता है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर फ्रेंड्स पी सी सी अगर यहाँ बात करें नाइन्टी सेंटीमीटर है। ओके फ्रेंड, तो इसका हाफ हो जाएगा, कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव सेंटीमीटर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग लेके चल रहे हैं फाइव पॉइंट थ्री इन मीटर में कैलकुलेशन हो रहा है। ओके फ्रेंड्स, तो फाइव पॉइंट थ्री यहाँ पर हो गया friend half to half. Then बात की friend point four five, point four five friends यहाँ पर लेफ्ट साइड में, उसी तरह सिमिलरली हम लोग राइट साइड में भी करेंगे। तो friends five point three plus point four five plus point four five, then हम लोग का जो लॉन्ग वॉल की जो आती है लेंथ वो निकलती है six point two metre. Okay friends, ना फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं कि लॉन्ग वॉल निकल गया। अगर शॉर्ट वॉल की बात करें तो शॉर्ट वॉल फ्रेंड्स होता है हमारा inner to inner dimension. Okay friend, यहाँ हो जाएगा इनर टू इनर डायमेंशन या डिस्टेंस। ओके फ्रेंड्स, तो इनर टू इनर फ्रेंड्स की यहाँ बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो हम लोग ऐड किए थे, जैसे कि फ्रेंड यहाँ देख सकते हैं अगर इनर की बात करें शॉर्ट डायरेक्शन की तो फोर पॉइंट थ्री तो होगा फ्रेंड, यहाँ से भी हाफ डिटेल ऐड करना पड़ेगा, then यहाँ से भी ऐड करना पड़ेगा। Then हमारा जो अगर सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस की बात करें तो आ गया फ्रेंड फोर पॉइंट थ्री। तो फ्रेंड्स अब हमें क्या करना पड़ेगा, इनर चाहिए तो इनर के लिए क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, जो हम लोग यहाँ पर जोड़े थे उतना हम लोग दोनों तरफ से माइनस करना पड़ेगा, point four five minus point four five. Okay friend, तो यहाँ हमारा जो कैलकुलेशन निकलता है शॉर्ट वॉल के लिए जो लेंथ होती है हमारी वो होती है थ्री पॉइंट फोर मीटर। ना फ्रेंड्स अब हम देखते हैं कि अगर हम नंबर ऑफ the अगर बात करें कि लॉन्ग वॉल हमारी कितनी फ्रेंड्स, तो एक होगी ये लॉन्ग वॉल, दूसरी होगी ये लॉन्ग वॉल। ओके फ्रेंड्स, तो मतलब कि नंबर ऑफ the जो लॉन्ग वॉल है वो हमारी टू हो गई। लेंथ की बात करें तो फ्रेंड्स लेंथ हमारी कितनी निकली six point two metre, six point two हो गई। विड्थ की बात करें तो विड्थ हमारी कितनी फ्रेंड्स नाइन्टी सेंटीमीटर, जो कि हम लोग मीटर में कैलकुलेट कर रहे हैं इसलिए हो जाएगी zero point nine metre. Height की बात करें फ्रेंड्स, यहाँ पर एक्सकावेशन है, तो अभी बात किए थे कि एक्सकावेशन में हम लोग क्या होता है फ्रेंड्स जी ग्राउंड लेवल पर दिया जाता है, तो हाइट देख सकते हैं यहाँ twenty centimetre, twenty centimetre and thirty centimetre. तो टोटल जो इसके एडिशन की बात करें तो हुई सेवेंटी सेंटीमीटर एंड मीटर की बात करें then हम लोग लिख सकते हैं zero point seven metre. Okay friend, तो फ्रेंड क्वांटिटी की बात करें तो हो जाएगा हमारे। Then friend हमारी बात करें लॉन्ग वॉल के केस में जो क्वांटिटी निकली वो हमारी निकली seven point eight one. Similarly friend short wall की बात करें तो हमारी जो number of the short wall कितनी फ्रेंड्स एक एंड दो।
लेंथ की बात करें फ्रेंड्स तो कितनी निकली हमारे three point four metre. Width की बात करें तो हमारे कितनी friends similarly nine zero point nine metre and height होगी फ्रेंड जीरो पॉइंट सेवन। तो अगर क्वांटिटी की बात करें सिमिलरली फ्रेंड्स निकली zero point sorry four point two eight. तो हमारे अगर बात करें पूरे एक्सकवेट करने में जो हमारी टोटल क्वांटिटी निकलेगी वो निकलेगी twelve point zero nine metre cube. Okay friends, ना हम लोग बात करते हैं फ्रेंड्स कि अब हम एक्सकवेट कर लिए। अब फ्रेंड्स हम लोग बात करते हैं कि जो पी सी सी है या फिर आप इसे सीमेंट कंक्रीट भी बोल सकते हो। ओके फ्रेंड्स, इसी कैलकुलेट करते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कि जो भी हम लोग जो एक्सकवेट किए हैं वो ऑन the basis किए हैं कि हमारा पी सी सी पर, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसकी जो भी लेंथ होगी सिमिलरली होगी एज ए एक्सकवेशन। तो फ्रेंड्स सिमिलरली यहाँ पर भी आएगी six point two metre and अगर इन लॉन्ग वाल और इन शॉर्ट वाल की बात करें तो आएगी हमारी थ्री पॉइंट फोर मीटर। तो सिमिलरली फ्रेंड्स अब देख सकते हैं इसका भी सेम कैलकुलेशन होगा, लेकिन फ्रेंड्स इसमें जो आती है वेरिएशन हाइट में आती है। फ्रेंड्स देख सकते हैं नंबर ऑफ the जो हमारे जो लॉन्ग वाल होगी वो भी दो दी दो दी हुई है, देख सकते हैं एक एंड दो। लेंथ की बात करें फ्रेंड्स सिक्स पॉइंट टू और विड्थ भी हमारी फ्रेंड्स होगी जीरो पॉइंट नाइन मीटर। लेकिन फ्रेंड्स अगर हाइट की बात करें तो हाइट यहाँ पे वेरी कर सकता है फ्रेंड की। देख सकते हैं जो हमारा जो पी सी सी है उसकी जो हाइट की बात करें यहाँ पर है थर्टी सेंटीमीटर, मतलब पॉइंट थ्री मीटर, ठीक है फ्रेंड्स। तो then हमारी जो क्वांटिटी सिमिलरली निकल जाएगी मल्टीप्लाई करने पर three point three four. Okay friend, और शॉर्ट वॉल के भी केस में फ्रेंड्स सेम हो जाएगा। यहाँ पर जो लेंथ दिया है three point four metre, width थी हमारे zero point nine metre and अगर हाइट की बात करें जीरो पॉइंट थ्री। Then हमारी जो कैलकुलेट ओवरऑल कैलकुलेट करने की बात करें कि पी सी सी में हमें लगने वाली है five point one seven metre cube. Okay friends, ना फ्रेंड्स हम लोग बात करते हैं अब फर्स्ट फुटिंग की। तो फ्रेंड्स हमारा क्या हुआ, ये एक्सकवेशन का बात हो गया, ये हमारी जो पी सी सी थी इसकी बात हो गई। इन्हें हम लोग बात करते हैं कि हमारी जो फुटिंग है इसमें कितना क्वांटिटी की लगने वाली है, ठीक है, कितनी क्वांटिटी लगेगी। तो सिमिलरली फ्रेंड लॉन्ग वाल के देखते हैं। तो लॉन्ग वाल में फ्रेंड्स हम लोग बात किए थे कितना कि five point three by five point three था हमारा horizontal direction centre to centre. ना फ्रेंड्स अब देख सकते हैं फ्रेंड्स कि हमें कितना ऐड करना पड़ेगा। अब हम फ्रेंड्स देखिए सबसे पहले यहाँ क्रॉस सेक्शन में कि कितनी दी हुई है, अस्सी सेंटीमीटर की हमारी दी होगी डिस्टेंस, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स हमें क्या करना पड़ेगा, हाफ ऑफ ऑल, यहाँ पर बात किए थे कि हाफ ऑफ दोनों तरफ से आउटर टू आउटर के लिए कंसीडर किया जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पर अस्सी सेंटीमीटर है तो अस्सी सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे फ्रेंड्स तो जीरो पॉइंट एट मीटर, और फ्रेंड्स उसका हाफ करेंगे तो यहाँ पर कितना होगा friend zero point four plus zero point four. Okay friends, तो यहाँ पर अगर लेंथ की बात करें इन लॉन्ग लॉन्ग वाल के केस में सिक्स पॉइंट वन आती है। ओके फ्रेंड्स, तो और अगर सिमिलरली अगर शॉर्ट वॉल की बात करें तो शॉर्ट वॉल में फ्रेंड्स क्या करना पड़ेगा, हमें माइनस करना पड़ेगा जो भी विड्थ ऑफ the जो हमारी जो फर्स्ट फुटिंग होगी तो कितनी है यहाँ पर अस्सी सेंटीमीटर। तो then हम लोग माइनस कर देते हैं minus zero point four minus zero point four. तो फ्रेंड जो हमारा जो निकलता है शॉर्ट वॉल केस में three point five metre. Okay friend, ना हम लोग बात करते हैं फर्स्ट फुटिंग के केस में कि कितना लगने वाला लॉन्ग वॉल केस में, तो लॉन्ग वॉल हमारी है दो एंड अगर लेंथ की बात करिए यह लेंथ हमारी निकली है फ्रेंड्स कितनी सिक्स पॉइंट वन मीटर। और विड्थ की बात करें फ्रेंड्स यहाँ पर विड्थ देख चुके हैं कि फर्स्ट फुटिंग का कितना है अस्सी सेंटीमीटर और इन मीटर की बात करें जीरो पॉइंट एट मीटर। ठीक है फ्रेंड्स, और हाइट की फ्रेंड देख सकते हैं कि हाइट है हमारा ट्वेंटी सेंटीमीटर। ओके फ्रेंड देख सकते हैं ये हमारा हाइट ट्वेंटी सेंटीमीटर जो कि है मीटर में बात करें तो हो जाएगा जीरो पॉइंट टू। तो फ्रेंड अगर क्वांटिटी की बात करें तो आ जाता है nine one point nine five. Okay friend, one point nine five metre cube. अगर शॉर्ट वॉल के केस में सिमिलरली अगर बात करें तो एल लेंथ हमें प्रोवाइडेड है, जो भी विड्थ है वो भी हमें विड्थ है जो भी हम वो भी हमें दिया गया है। एंड अगर बात करें किसकी हाइट की, तो हाइट फ्रेंड यहाँ पर zero point two metre. Okay friend, तो यहाँ जो क्वांटिटी निकल जाती है वो निकल जाती है वन पॉइंट वन टू। और अगर टोटल क्वांटिटी की बात करें तो three point zero seven in metre cube for first footing. Okay friends, now friends अब हम लोग बात करते हैं सेकंड फुटिंग की केस में। ठीक है फ्रेंड्स, तो सेकंड फुटिंग आप देख सकते हैं ये है हमारी सेकंड फुटिंग। इसकी विड्थ कितनी है फ्रेंड्स, विड्थ बात करें सिक्सटी सेंटीमीटर है और हाइट है हमारी ट्वेंटी सेंटीमीटर। ओके फ्रेंड्स, तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी लेंथ कितनी होगी। तो लेंथ अगर लॉन्ग वॉल की बात करें फ्रेंड्स तो देख सकते हैं तो लॉन्ग वॉल के केस में कितनी हो जाएगी five point three five point three in horizontal direction centre to centre friends. ना फ्रेंड्स इधर से हमें हाफ ऐड करना पड़ेगा और उधर का भी हाफ, मतलब कि दोनों तरफ से हाफ हाफ ऐड करना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो जब सिक्सटी है तो इसकी कितनी हो जाएगी पॉइंट सिक्स और पॉइंट सिक्स का हाफ हो जाएगा पॉइंट थ्री। ओके फ्रेंड, तो दोनों तरफ से पॉइंट थ्री पॉइंट थ्री जोड़ देने पर आएगा हमारा five point nine metre in long wall. Short wall के सिमिलरली फ्रेंड क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा zero point three zero point three दोनों तरफ से घटा देने पर हमारी आ जाएगी friend three point seven metre. ना फ्रेंड्स अब लेंथ निकल गई और फ्रेंड्स हमें विड्थ पता है सिक्सटी सेंटीमीटर, तो यहाँ पर mean metre point zero point six होगी फ्रेंड्स। और हाइट फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ कितना है ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो इन मीटर होगी जीरो पॉइंट टू। तो सिमिलरली फ्रेंड आफ्टर मल्टीप्लाई कितना होगी, जो क्वांटिटी निकल रही है सेकंड फुटिंग के लिए वो निकल रही है two point two nine metre cube. Okay friends, ना हम लोग फ्रेंड बात करते हैं प्लिंथ के केस में। तो प्लिंथ के लिए सिमिलरली हमें लॉन्ग वॉल के लिए निकालना पड़ेगा लेंथ। तो यहाँ देख सकते हैं प्लिंथ के देख सकते हैं कि जो है डिस्टेंस है forty centimetre. Okay friends, dimension जो है फोर्टी सेंटीमीटर है तो इसकी हाफ की बात करें तो पॉइंट टू पॉइंट टू हो जाएगा इन मीटर में। Then हमें यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा zero point two zero point two, then हमारी निकल जाएगी five point seven in long wall के केस में टोटल लेंथ। ठीक है, शॉर्ट वाले सिमिलरली माइनस करना पड़ेगा तो उसके लिए निकल जाएगी three point nine metre. Similarly आप देख सकते हैं कि लेंथ हमें फाइंड हो गई, विड्थ की बात कर लिए थे यहाँ पर कि फोर्टी सेंटीमीटर है। और अगर यहाँ हाइट भी देख सकते हैं फ्रेंड, तो हम लोग जो हाइट भी कंसीडर किए हैं प्लिंथ के केस में यह है फोर्टी सेंटीमीटर। ओके फ्रेंड, तो zero point four metre. Now friends हम लोग क्वांटिटी की बात करें तो मल्टीप्लाई कर लेंगे सिमिलरली तो हमें मिल जाएगा लॉन्ग वाल के केस में लॉन्ग वाल केस में one point eight two and short wall की बात करें तो वन पॉइंट टू फोर। तो नेट क्वांटिटी निकल जाएगी हमारे प्लिंथ के केस में वो निकल जाएगी three point zero six metre cube. ना फ्रेंड अब हम बात करते हैं super structure brick work. तो सुपर स्ट्रक्चर ब्रिक वर्क की बात करें फ्रेंड तो जब प्लिंथ हो जाती है तो प्लिंथ के बाद जो हमारी जो थ्री मीटर की जो जनरली जो हाइट ली जाती है थ्री मीटर ली जाती है। ओके फ्रेंड्स, तो उसमें जो ब्रिक वर्क होता है उसी क्वांटिटी की बात करते हैं। तो देख सकते हैं कि हमारी जो लेंथ होगी थ्री मीटर हो, हाइट होगी थ्री मीटर। ओके फ्रेंड्स, तो हाइट देख सकते हैं यहाँ पर थ्री मीटर दिया गया है। विड्थ हमारी पॉइंट थ्री देख सकते हैं फ्रेंड, जो हम लोग प्लान की बात किए थे कि हमारी जो थर्टी सेंटीमीटर की जो विड्थ है और ब्रिक मेसोनरी हम लोग कंसीडर करें थर्टी सेंटीमीटर। ओके फ्रेंड, तो मीटर की बात करें पॉइंट थ्री हो जाएगा और लेंथ की कैलकुलेट करते हैं तो फ्रेंड देख सकते हैं कि फाइव पॉइंट थ्री प्लस दोनों तरफ से प्लस करना पड़ेगा फ्रेंड ब्रिक मेसोनरी को, इधर भी पॉइंट फिफ्टीन इधर भी पॉइंट फिफ्टीन, तो हमारा हो जाएगा लॉन्ग वाल केस में five point six metre. Okay friends, शॉर्ट वॉल की सिमिलरली फ्रेंड माइनस करना पड़ेगा तो आ जाएगा हमारा फोर मीटर। ना फ्रेंड्स अभी बात किए थे कि हाइट भी हमें पता चल गई है थ्री मीटर है, विड्थ भी हम लोग देख चुके हैं कि विड्थ है हमारा छठी सेंटी छठी सेंटीमीटर एंड जो अभी जो लेंथ निकली friend five point six and four. तो फ्रेंड्स यहाँ से हमें जो क्वांटिटी निकल जाती है ओवरऑल यहाँ seventeen point two eight metre cube लगने वाली है in super structure brick work. ना फ्रेंड अगर नेट क्वांटिटी की बात करें कि ऑफ ओवरऑल जो वर्क किए हैं हमारे जो भी एक्सकवेशंस पी सी सी हो गई या फिर जो भी first footing second footing plinth and हमारे जो सुपर स्ट्रक्चर ब्रिक वर्क है, तो जो नेट क्वांटिटी ऑफ वर्क आया टोटल कैलकुलेट करने पर वो आ रहा फ्रेंड हमारा forty two point nine five metre cube. Okay friends, तो ये हमारा हो गया कि आप अगर आप एक रूम का एस्टिमेट करने जा रहे हो जिसकी अगर विड्थ मतलब कि जिसकी अगर लेंथ है डायमेंशन है five metre by four metre, तो उस केस में हमारा जो अगर नेट क्वांटिटी निकला forty two point nine five metre cube. Okay friends, तो फ्रेंड ये था आज का हमारा वीडियो कि अगर हमारे पास वन रूम है उसका estimation करना है तो by using a long wall and short wall method तो किस प्रकार हम लोग इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा वीडियो, और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और प्लीज़ इस वीडियो को भी लाइक करना और comment करना नहीं भूलिएगा। Thank you.